हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग जो हैं आपके एग्ज़ाम से रिलेटेड एक इंपॉर्टेंट टॉपिक कवर करेंगे जो कि है Types of Software, जिसके ऊपर हम लोग जो है बहुत सारे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आज के इस वीडियो में कंप्लीट करेंगे। ये एक तरह की आप इसे मिनी मैराथन भी समझ सकते हैं कि काफ़ी लेंथी क्लास हम लोग जो है काफ़ी समय से बना रहे हैं आप लोगों के लिए। तो स्पेशली ऐसे स्टूडेंट जो अपने एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन कर रहे हैं उन सभी के लिए ये वीडियो बहुत हेल्पफुल होने जा रहा है। तो उस वीडियो को एंड तक देखिएगा, लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब द चैनल, ओके। तो ऐसे स्टूडेंट जो कि अपने NVS की तैयारी कर रहे हैं, KVS के एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, DSSB की, EMRS की, जिसमें TGT, PGT की प्रिपरेशन कर रहे हैं, या फिर मध्य प्रदेश के ITI TO की प्रिपरेशन कर रहे हैं, आप बिहार के BPSC 3 की प्रिपरेशन कर रहे हैं, या फिर किसी भी स्टेट लेवल पे कंप्यूटर टीचर एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, उन सभी स्टूडेंट के लिए ये वीडियो बहुत हेल्पफुल हो, होएगा। और साथ में अगर कोई ऐसा भी कैंडिडेट है जो अपने UGC NET की तैयारी कर रहा है या फिर सेट या स्लेट एग्जाम की तैयारी कर रहा है, तो वो स्टूडेंट भी इस वीडियो को देख सकता है। इसके अंदर जो क्वेश्चंस हैं वहां पर डायरेक्ट क्वेश्चन जो है इस टॉपिक से पूछे जाते हैं। तो जितने भी क्वेश्चन मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा उन क्वेश्चंस का पीडीएफ हम लोग Telegram Channel पर शेयर कर देंगे। Telegram Channel को जाके ज्वाइन कर लेना, उसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेंशन है। इसके अलावा हमारे खुद के इन जितनी भी एग्ज़ाम मैंने आपके सामने मेंशन किए हैं, हम लोगों ने कोर्स क्रिएट किए हुए हैं, तो ये सारे कोर्सेज जो हमारी वेबसाइट पर अवेलेबल हैं। हमारी वेबसाइट के आप जाके विजिट कर सकते हैं, वेबसाइट का लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। साथ में अगर आपको इन एग्ज़ाम के अंदर एनरोल करना है, उससे रिलेटेड कोई भी इंक्वायरी है तो उसके लिए आप हमारे व्हाट्सएप नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। ठीक है, व्हाट्सएप नंबर जो आपका हमारा जो आपके स्क्रीन पर अवेलेबल है। तो आपके एग्जाम की जितनी भी तैयारियां हैं हम लोग कराते हैं, स्पेशली Computer Science के अंदर, तो उसके लिए भी अगर कोई डाउट है आपका तो वो भी आप हमसे यहाँ पर आके पूछ सकते हैं। तो आइए अब हम लोग जो जितने भी हमारे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन हैं उनको आपके साथ वन बाय वन डिस्कस करेंगे, एक के बाद एक। और इनमें अगर कहीं पर भी आपको परेशानी होती है तो आप मुझे टेलीग्राम पे कमेंट कर सकते हैं या फिर अपने हमारे यूट्यूब कमेंट में भी कमेंट कर सकते हैं। तो चलिए एक एक करके इन क्वेश्चंस को हम लोग आपके सामने डिस्कस करते हैं। अब हमारे पास जो क्वेश्चंस हैं उनको मैं एक एक करके आपके साथ डिस्कस करूंगा। तो इस लेक्चर में जैसा कि मैंने अभी आपको बताया, तो भाई क्वेश्चन काफ़ी सारे हैं, तो आप जो है इनके आंसर्स को कमेंट कर सकते हैं। इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, एक एक क्वेश्चंस को या तो आप रोक रोक के आप खुद सॉल्व करिएगा और या फिर आप कमेंट करके भी मुझे इसका आंसर बता सकते हैं। तो चलिए एक एक करके इन क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, high level programming language can be converted to machine language using which of the following. यानी जो हमारी हाई लेवल लैंग्वेज जिसे हिंदी में हम लोग उच्च स्तरीय प्रोग्रामिंग भाषा कहते हैं, किस तरीके से हम लोग उसे कन्वर्ट कर सकते हैं मशीन लैंग्वेज में, तो उसके लिए कौन से सॉफ्टवेयर की हमें जरूरत पड़ती है। ऑप्शन हमारे पास है ओरेकल, कंपाइलर, मैटलैब, असेंबलर। तो देखिए ये काफ़ी सारे ऑप्शंस जो आ, वैसे तो मैं इनको डिस्कस आपके साथ पहले के लेक्चर्स में कर चुका हूँ, पर अब मैं क्या करूँगा, जो आंसर होगा उसको डिटेल में एक्सप्लेन करूंगा। तो देखिए कंपाइलर जो है वो इसका करेक्ट आंसर है कंपाइलर। तो कंपाइलर एक तरह का ट्रांसलेटर होता है जो हाई लेवल लैंग्वेज को मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट करता है। अब बात आती है कि हाई लेवल लैंग्वेज कौन कौन सी होती है। तो जो भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज जो कि ह्यूमन अंडरस्टैंडेबल होती है, यानी आसानी से उन्हें कोई भी ह्यूमन समझ सकता है, जैसे सी है, सी प्लस प्लस है, जावा है, तो उनके लिए हमें हाई लेवल उन्हें उनके लिए हमें कंपाइलर की जरूरत पड़ती है। ओके, तो मैटलैब भी क्या हाई लेवल लैंग्वेज है? जी हाँ, मैटलैब भी एक तरह की लैंग्वेज है, बट इसको हम लोग जो है एक अलग कैटेगरी में रखते हैं, जिसके लिए हम आगे जो है मैं आपको बताऊंगा। तो उसके लिए हमें जो है कंपाइलर की जरूरत नहीं पड़ती, बल्कि इंटरप्रेटर की जरूरत पड़ती है। असेंबलर एक ऐसी लैंग्वेज है जो कि हमें असेंबलर जो है उसे अंडरस्टैंड करता है। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है वो सेकंड है। Please mark second as a correct answer. और जैसा कि मैंने अभी आपको बताया था कि भाई आप जो है Telegram Channel को हमारे जरूर Subscribe कर लेना, क्योंकि इस वीडियो का जो पीडीएफ होगा वहां पे आपके लिए अपलोड कर दिया जाएगा। Next question, question number second, a computer program that translate a program statement by statement into the machine language is called. यानी एक ऐसा प्रोग्राम जो कि प्रोग्राम के अंदर स्टेटमेंट बाय स्टेटमेंट जो है कन्वर्ट होता है मशीन लैंग्वेज के अंदर, वो कौन सा सॉफ्टवेयर करता है? कंपाइलर करता है, सिमुलेटर करता है, ट्रांसलेटर करता है या इंटरप्रेटर करता है। देखो कंपाइलर जो होता है वो भी प्रोग्राम को मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट करता है, पर वो स्टेटमेंट वाइज स्टेटमेंट नहीं करता, मतलब जैसे हर लाइन को एक एक करके उसे ट्रांसलेट नहीं करता, बल्कि वो एक साथ ही पूरे प्रोग्राम को कन्वर्ट कर देता है। अब बात यहाँ पर हाई लेवल लैंग्वेज की नहीं की गई है, और तो कंपाइलर तो उसका आंसर होगा नहीं। सिमुलेटर एक ऐसा सॉफ्टवेयर होता है जो कि हमें रियल टाइम के अंदर किसी भी पर्टिकुलर लैब कंडीशंस के अंदर आ, हमें जो है उसके आउटपुट को जनरेट करता है, तो सिमुलेटर भी नहीं है इसका आंसर। हाँ, ट्रांसलेटर हो सकता है, बट यहाँ पर बात की गई है स्टेटमेंट बाय स्टेटमेंट, तो वो करेक्ट आंसर जो उसका इंटरप्रेटर है। क्या है? इंटरप्रेटर। तो देखो ट्रांसलेटर जो होते हैं ना, ट्रांसलेटर जैसा कि मैंने पहले के लेक्चर्स में आपको मैं बता चुका हूं, तो अगर अभी तक आपने वो लेक्चर नहीं देखा जाके देख लेना, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा। ट्रांसलेटर हमारे दो तरह के होते हैं, एक तो होता है हमारा कंपाइलर, एक तो होता है हमारा कंपाइलर, और एक होता है हमारा इंटरप्रेटर। क्या होता है? इंटरप्रेटर। ओके, तो जरा इस बात को जरा ध्यान रखिएगा कि दो तरह के ट्रांसलेटर होते हैं। कंपाइलर हमारे हाई लेवल लैंग्वेज को कन्वर्ट करते हैं, इंटरप्रेटर जो होते हैं वो भी हमारी जो स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज होती है उसको कन्वर्ट करते हैं। ओके, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री। तो क्वेश्चन नंबर थ्री हमें कह रहा है कि भाई इनमें से कौन सा ऐसा प्रोग्राम है, कौन सा ऐसा सॉफ्टवेयर है जो हमारे प्रोग्राम को जो कि असेंबली लैंग्वेज में मशीन लैंग्वेज से कन्वर्ट करता है, मतलब असेंबली लैंग्वेज को मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट करता है। तो देखिए यहाँ पर हम लोग जितने भी टॉपिक डिस्कस कर रहे हैं, क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं, वो सॉफ्टवेयर के ऊपर डिस्कस कर रहे हैं। अब वो आपका एप्लीकेशन बेस्ड सॉफ्टवेयर हो सकता है, आपका सिस्टम बेस्ड सॉफ्टवेयर होता है, आपका किसी भी बेस्ड जो है सॉफ्टवेयर हो सकता है। तो यहाँ पर मैंने कोई उनके बीच में डिस्टिंग्विश नहीं किया है। और हाँ, Types of Software का अगर Theory Lecture आपको चाहिए तो आप मुझे कमेंट करके बताइएगा, डेफिनेटली मैं उसके आपके लिए उसका जो है कंप्लीट लेक्चर लेके आऊँगा। अब देखो यहाँ पर कौन सा ऐसा सॉफ्टवेयर है, तो जैसा कि हमें असेंबली लैंग्वेज से मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट करना है, तो जो हमारा असेंबलर होता है, क्या होता है, असेंबलर होता है, वो हमें हमारे मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट करता है असेंबली लैंग्वेज के प्रोग्राम को। किसमें करता है? असेंबली लैंग्वेज को मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट करता है। तो जरा ध्यान रखिएगा इस बात को कि असेंबली लैंग्वेज किस तरह की होती है। तो असेंबली लैंग्वेज कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट न्यूमोनिक्स होते हैं जो कि हमारे हमारे प्रोग्राम के अंदर लिखे जाते हैं। तो वैसे जनरली जो होता है हम इसे कंप्यूटर आर्किटेक्चर के अंदर यूज़ करते हैं असेंबली लैंग्वेज को। अब तो जो अब केवल असेंबली लैंग्वेज को जो मेन रिसर्चर होते हैं वो ही यूज़ करते हैं, बट असेंबली लैंग्वेज आज से तीस चालीस साल पहले काफ़ी सारी काफ़ी जो थी वो फेमस थी। और ये असेंबली लैंग्वेज किस जनरेशन की लैंग्वेज है आप मुझे कमेंट करके बताएंगे। तो देखिए स्टूडेंट्स, आपके लिए हिंदी में भी ट्रांसलेट मैंने कर रखा है, तो राइट हैंड साइड में जो स्टूडेंट्स जिनको कंफ्यूज होती है इंग्लिश लैंग्वेज में दिक्कत होती है वो हिंदी लैंग्वेज में पढ़कर इन आंसर को दे सकते हैं। Next question, question number four, a compiler is a software which convert. अब कंपाइलर किस तरह का सॉफ्टवेयर है अभी मैंने आपको बताया था। तो कंपाइलर क्या करता है भाई, कंपाइलर हमारे हाई लेवल लैंग्वेज से मशीन लैंग्वेज में हमारे कोड को कन्वर्ट करता है। तो करेक्ट आंसर क्या है, फोर का सेकंड है। क्या है, सेकंड है। मशीन लैंग्वेज से हाई लेवल लैंग्वेज में ये नहीं करता, वर्ड टू बिट भी नहीं करता और कैरेक्टर टू बिट्स भी नहीं करता है। Next question, question number five. तो क्वेश्चन नंबर फाइव हमें ये कह रहा है कि which language translator does not convert the source code into the machine code, यानी इनमें से कौन सा ऐसा सॉफ्टवेयर है या ट्रांसलेटर है जो हमारे सोर्स कोड से मशीन कोड में कन्वर्ट नहीं करता है, ये हमें बताना है, ठीक है। अब देखिए अगर हम लोग बात करें असेंबलर, असेंबलर हमारी असेंबली लैंग्वेज को मशीन कोड में कन्वर्ट करता है। कंपाइलर जो होता है हाई लेवल लैंग्वेज से मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट करता है, बट जो इंटरप्रेटर होता है वो सोर्स कोड को मशीन कोड में कन्वर्ट नहीं करता, वो उसे डायरेक्ट रन करता है। ओके, क्योंकि हमारा जो ट्रांसलेटर जो जो इंटरप्रेटर होता है वो लाइन वाइज लाइन जो है वो ट्रांसलेट करता है। ओके, अब देखिए मैंने ट्रांसलेटर दो तरह के बताए थे, कंपाइलर और आपका इंटरप्रेटर। आप चाहो तो असेंबलर को भी ट्रांसलेटर की कैटेगरी में रख सकते हैं, ऐसा कोई भी हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है, बट जनरली ट्रांसलेटर में हम लोग जो है कंपाइलर इंटरप्रेटर रखते हैं। हाँ, असेंबलर को भी हम लोग जो है उसी कैटेगरी में रख सकते हैं। तो स्टूडेंट्स हमारा जो आ, ये तो काफ़ी सारे क्वेश्चन मैं आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ, बट इसके अलावा बहुत सारे और भी क्वेश्चन हैं जो हम लोगों ने अपने कोर्स मॉड्यूल्स में, क्योंकि हम लोग काफ़ी सारे एग्जाम्स की प्रिपरेशन कराते हैं स्टूडेंट्स को, जिसमें PGT, TGT और ITI, TO, BPSC का training recruitment exam, NET SET और आपका जो NVS है, KVS, DSC, यानी सबके कोर्सेज हमारी वेबसाइट पर अवेलेबल है। हमारी वेबसाइट है www.bsiacademy.in। इन कोर्सेज के अंदर एनरोलमेंट के लिए आप हमें हमारे WhatsApp नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं। ओके, इसके अलावा किसी भी तरह की कोई भी परेशानी हो रही है ना एग्जाम में, भाई प्रिपरेशन नहीं हो रही है सर, कैसे टाइम टेबल बनाऊं, मुझसे प्रिपरेशन नहीं हो रही है, मेरे को मोटिवेशन नहीं मिल रहा है, तो भाई आप मुझे धड़ल्ले से WhatsApp कर दो, डेफिनेटली जो है उसका आंसर मैं आपको बताऊंगा। ओके, कैसे आप किसी तरह की आप तैयारी कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है सोर्स कोड से क्या मतलब है। सोर्स कोड तो देखो भाई आ, बिना बताए हुए, मतलब बिना ऑप्शन दिखे मैं पहले तो बता दूं सोर्स कोड क्या होता है। तो देखो सोर्स कोड जनरली जो भी सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री में काम करते हैं वो सोर्स कोड का यूज़ करते हैं, बट हम भी जो है इंडिविजुअल लेवल पे भी बहुत सारे प्रोग्राम बनाते हैं अपने लैपटॉप में, डेस्कटॉप पे, किसी छोटे काम के लिए। तो जो भी टास्क आप करना चाहते हो आप उसे प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में लिखते हो। अब प्रोग्रामिंग लैंग्वेज उस टास्क को करती है, तो जिस लैंग्वेज के अंदर आप प्रोग्राम लिखते हो उसी को सोर्स कोड कहते हैं। क्या कहते हैं? सोर्स कोड कहते हैं। और ये जो सोर्स कोड होता है, आप कह सकते हैं कि इसके लिए हमारे पास जो सोर्स कोड है, इस सोर्स कोड को हम लोग जो हैं क्या इसको देखो, इसे हम लोग अभी प्रोग्रामर से डेवलप करता है, डेफिनेटली इसको प्रोग्रामर डेवलप करता है। तो बहुत सारे स्टूडेंट जो है इसका आंसर वन लगा देंगे, वन इसका आंसर नहीं है, क्योंकि एग्जीक्यूटिव प्रोग्राम जो होता है वो आपका मशीन कोड होता है या बाइट कोड होता है। ओके, तो सोर्स कोड एक ऐसा प्रोग्राम होता है जो कि ऐसा कोड होता है जो कि प्रोग्रामर के द्वारा लिखा जाता है, इसमें करेक्ट आंसर सेकंड है। अब सी ऑप्शन नहीं है इसका आंसर और डी भी इसका कोई आंसर इसका नहीं है। तो आप पूरे ऑप्शन भी पढ़ के जाना, मैं तो सीधा सीधा आंसर बता रहा हूँ क्योंकि मुझे क्वेश्चन एक्सप्लेन करने के लिए मेरे सामने बहुत सारे हैं, तो एक एक करके ऊपर मैं केवल उनके जो मेन आंसर है उन्हीं को डिस्कस आपके साथ कर सकता हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा ऐसा सॉफ्टवेयर है जो dash is not use to translate high level language, मतलब हाई लेवल लैंग्वेज में मतलब समझता नहीं है, ट्रांसलेट नहीं करता है, ये हमें बताना है। तो देखो जनरली जो ये यहाँ पर जो है, ये जो क्वेश्चन था यहाँ पर इसे आप थोड़ा चेंज कर सकते हो, मॉडिफाई कर सकते हो, बट फिर भी क्योंकि इसमें यहाँ पर एक हल्की सी मिस्टेक हो गई है इस क्वेश्चन में, क्योंकि यहाँ पर अगर देखा जाए तो दो तीन इसके मतलब दो आंसर हो सकते हैं, तो आप इस क्वेश्चन को थोड़ा मॉडिफाई कर दो। इनमें से कौन सा ऐसा सॉफ्टवेयर है जो ट्रांसलेटर की तरह काम नहीं करता? किसकी तरह? ट्रांसलेटर। मैं क्वेश्चन को थोड़ा सा चेंज कर देता हूं। Dash is not use to translate, use as a translator, ठीक है। तो असेंबलर भी ट्रांसलेटर है, कंपाइलर भी ट्रांसलेटर, इंटरप्रेटर भी ट्रांसलेटर है, पर ऑपरेटिंग सिस्टम जो है वो ट्रांसलेटर नहीं है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को थोड़ा सा मैंने मॉडिफाई कर दिया है। तो इनमें से कौन सा ऐसा सॉफ्टवेयर है जो ट्रांसलेटर की तरह काम कर नहीं करता? इसमें स्टार्टिंग के तीनों ट्रांसलेटर की तरह कर, काम करते हैं, बट ऑपरेटिंग सिस्टम काम नहीं करता। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एट, इनमें से कौन सा ऐसा सॉफ्टवेयर है जो डायरेक्ट जो डायरेक्ट जो है आ, एक मिनट, क्वेश्चन आपको नहीं दिख रहा होगा, डायरेक्ट जो है सोर्स कोड से सिंगल स्टेप में ट्रांसलेट कर देता है, मतलब एक ही स्टेप के अंदर आपके पूरे प्रोग्राम को ट्रांसलेट कर देगा, कौन सा है? तो देखो असेंबलर जो है, देखो असेंबलर भी कर देता है, डिबगर, देखो असेंबलर हमें एक्चुअली में क्या है, आ, सोर्स कोड से डायरेक्ट ट्रांसलेट करना एंटायर प्रोग्राम को, तो ये मेनली जो होता है ये कंपाइलर करता है। क्या करता है कंपाइलर? असेंबलर के लिए, असेंबली के लिए, असेंबली लैंग्वेज के लिए असेंबलर की जरूरत पड़ती है, वो भी कन्वर्ट करता था, बट उसमें भी न्यूमोनिक्स होते हैं, इसलिए उनको भी लाइन वाइज लाइन हम लोग ट्रांसलेट करते हैं, बट इसमें जो करेक्ट आंसर है इसका कंपाइलर है। तो please mark second as a correct answer. Okay, तो स्टूडेंट्स देखिए, मैं केवल आपके इंग्लिश मीडियम के जो क्वेश्चन मैंने लिखे केवल उन्हीं में टिक लगा रहा हूं, तो हिंदी मीडियम के स्टूडेंट ऐसा ना समझें कि भाई उनके साथ मैं भेदभाव कर रहा हूं कि भाई आप राइट हैंड साइड में टिक लगा नहीं रहे, ऐसा कुछ भी नहीं है, आप लेफ्ट में लगाओ राइट में लगाओ, क्वेश्चन दोनों ही एक ही हैं। ओके, नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, इनमें से कौन सा ऐसा ट्रांसलेटर है जब भी कोई उसके सामने एरर आती है तो ट्रांसलेट करना बंद कर देता है। ठीक है, सिंपल सा है। तो देखो अगर हम लोग इसके लैंग्वेज की इसकी बात करें, जो क्वेश्चन की बात करें नाइन्थ क्वेश्चन की, तो हमारा जो इंटरप्रेटर होता है, इंटरप्रेटर जो होता है वो लाइन वाइज लाइन हमारे सोर्स कोड को ट्रांसलेट करता है। तो जब भी इसके सामने कोई एरर आती है किसी लाइन के अंदर तो वो उसको ट्रांसलेट करना बंद कर देता है, ठीक है। तो यहाँ पे ना तो असेंबलर होगा, डेटाबेस नहीं होगा, कंपाइलर नहीं होगा, बल्कि इंटरप्रेटर होगा। तो प्लीज मार्क फोर्थ नाइन का four as a correct answer, ठीक है भाई। सारे क्वेश्चन अच्छे हैं। अगर भाई वीडियो अच्छा लग रहा है तो इसको शेयर करिएगा, प्लीज़ लाइक करिएगा, क्योंकि इन क्वेश्चंस को बनाने में हमें बहुत मेहनत लगती है और एक एक वीडियो जो होता है आपका, आपको पता है पहले की वीडियो जो है मेरे एक एक घंटे के वीडियो भी हैं। तो प्लीज़ भाई हमारी थोड़े से हमारी टीम मेंबर की, हमारे टीम की पूरी सराहना के लिए वीडियो को लाइक करना मत भूलेगा, क्योंकि इससे हमें काफ़ी मोटिवेशन मिलता है कि हम और भी अच्छे अच्छे क्वेश्चंस आपके लेकर आए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which language translator produces the object, object code and the error report. इनमें से कौन सा ऐसा आ, मतलब ट्रांसलेटर है जो ऑब्जेक्ट कोड बनाता है और साथ में एरर रिपोर्ट भी जनरेट करता है, ठीक है, ये आपको बताना है। तो देखो आ, अगर मैं बात करूं ऑब्जेक्ट कोड में कन्वर्ट करने का जो हमारा प्रोग्राम होता है वो कंपाइलर होता है, और कंपाइलर जो होता है, अगर कंपाइलर के सामने किसी तरह की एरर भी आती है पूरे प्रोग्राम के अंदर, तो उसकी एग्ज, एक एग्जॉस्टिव रिपोर्ट जो होती है, मतलब एक पूरा डिटेल रिपोर्ट जो होती है, वो भी हमारा सॉफ्टवेयर हमें करके देता है। तो इसमें जो करेक्ट आंसर है टेंथ का वो सेकंड है। Please mark second as a correct answer. समझ आ गया भैया, होगा, आ गया होगा। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है। तो देखो अभी तक मैंने जितनी भी क्वेश्चंस की बात करी थी वहां पे या तो कंपाइलर था, वहां पे ट्रांसलेटर था, या फिर वहां पे असेंबलर था, या असेंबली लैंग्वेज का बारे में था, या हाई लेवल लैंग्वेज के बारे में था। अब जो क्वेश्चन आने वाले हैं वो आपके सॉफ्टवेयर, Types of Software की बेसिक थ्योरी के ऊपर मैं जो है क्वेश्चन देने वाला हूं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 11। चलिए भाई इलेवेंथ क्वेश्चन को जो है आपके सामने डिस्कस करते हैं। तो इस क्वेश्चन में ये कह रहा है कि which of the following best describe the primary role of system software in a computer system. तो जैसा कि मैंने पहले आपको बताया था भाई हमारे टाइप्स ऑफ Computer Software में System Software जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, दूसरा हमारा Application Software होते हैं। ओके, तो System Software का हमारे कंप्यूटर सिस्टम में क्या रोल है हमें बताना है। To create the graphical content of the application, यानी हमारी ग्राफिकल कंटेंट क्रिएट करता है, जी नहीं ऐसा नहीं है। To directly coordinate the computer operation and control the hardware, हाँ जी ये हो सकता है, पर पहले मैं दूसरे ऑप्शन पढ़ लेता हूँ। To perform the calculation for the scientific application, जी नहीं है, ये भी नहीं है। To design the user interface for the application, नहीं ऐसा नहीं है। तो करेक्ट आंसर जो बी है। तो System Software का सबसे मेन टास्क ये होता है कि हमारे सिस्टम के जितने भी पार्ट्स होते हैं, वो भले हार्डवेयर हो या सॉफ्टवेयर हो, उनसे कोऑर्डिनेट करते हुए हमारे जो इम्पोर्टेंट टास्क होते हैं वो कंप्लीट किए जाते हैं System Software की मदद से। तो please mark B as a correct answer, B जो है वो करेक्ट आंसर है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 12, इनमें से which of the following is not a category of system software, इनमें से कौन सा System Software का एग्जाम्पल नहीं है? Okay, operating system, language translator, utility software या फिर डिवाइस ड्राइवर। तो System Software का एग्जाम्पल नहीं है। देखो भाई ऑपरेटिंग सिस्टम तो हमारा System Software का पार्ट है। अब देखिए इसमें जो बेस्ट आंसर है वो हमें लगाना है। हमें लग रहा है कि भाई आ, कोई और भी हो सकता है, बट फिर भी जो है तो उसको जरा देख लेते हैं। लैंग्वेज ट्रांसलेटर ये भी System Software का पार्ट होता है, जो हमारे कंपाइलर हैं, हमारे ट्रांसलेटर हैं, तो वो भी सिस्टम लैंग्वेज ट्रांसलेटर का जो आ, हमारे ट्रांसलेटर जो हैं वो System Software का पार्ट होते हैं। डिवाइस ड्राइवर भी हमारे System Software के पार्ट है, बट जो Utility Software है जैसे हमारा एंटीवायरस है वो हमारा System Software का पार्ट नहीं है, तो इसलिए please mark C as a correct answer. Twelfth का सी करेक्ट आंसर है। Next question, question number 13, system software assist in running the which type of program. System software की मदद से हम लोग जो हैं किस तरह के प्रोग्राम को आसानी से रन करते हैं, मतलब System Software को रन करने में हमें हमारी मदद करता है, कौन से टाइप के प्रोग्राम रन कर, मदद करते हैं। तो आपके सामने है नेटवर्क प्रोटोकॉल, ठीक है, एप्लीकेशन प्रोग्राम या फिर sorry application program, web browser, multimedia player. तो System Software को असिस्ट करता है, मतलब असिस्ट करने का मतलब उनकी सहायता करता है। तो देखो System Software के अलावा यहाँ पे देखो क्वेश्चन यहाँ पे डायरेक्टली या इनडायरेक्टली ये पूछा गया है कि System Software के अलावा दूसरे कौन से प्रोग्राम हैं जो हमें हमारे प्रोग्राम को रन करने में मदद करते हैं, तो वो है एप्लीकेशन प्रोग्राम। कैसे? यानी System Software से रिलेटेड जो हमारे एप्लीकेशन प्रोग्राम होते हैं वो हमारे प्रोग्राम्स को रन करने में मदद करते हैं, इसलिए करेक्ट आंसर जो है 13 का बी है। तो please mark B as a correct answer. Next question, question 14, इनमें से which of the which category of software allow users to freely use, modify and redistribute the software with access to a source code. यानी इनमें से कौन से ऐसे सॉफ्टवेयर हैं, कौन से कैटेगरी के सॉफ्टवेयर हैं जिनको हम लोग, जिनके सोर्स कोड अगर हमें मिल जाता है तो उसका उसका यूज़ हम सोर्स कोड का यूज़ हम आसानी से कर सकते हैं, यानी उसे एक्सेस कर सकते हैं, उसको यूज़ कर सकते हैं, उसको मॉडिफाई कर सकते हैं और उसे दोबारा से सॉफ्टवेयर में डेवलप करके उसे सेल भी कर सकते हैं, ठीक है। बट वो कुछ सेलिंग के लिए कुछ हमारे टर्म्स कंडीशंस होती हैं, तो ऐसे सॉफ्टवेयर को हम लोग प्रोप्राइटरी सॉफ्टवेयर कहते हैं, शेयरवेयर कहते हैं, फ्रीवेयर कहते हैं, ओपन सोर्स कहते हैं। तो देखो ओपन सोर्स के बारे में आपने पढ़ा होगा कि ओपन सोर्स ऐसे सॉफ्टवेयर होते हैं जिनके सोर्स कोड को आसानी से एक्सेस करके उसको आसानी से यूज़ कर सकते हैं और हमें किसी भी तरह का कोई पेड वर्जन नहीं लेना होता ओपन सोर्स का, ये फ्रीली अवेलेबल होते हैं इंटरनेट पर या फिर हमारी सीडी के अंदर। तो करेक्ट आंसर जो है हमारा फोर्टीन्थ का बी है, तो प्लीज मार्क फोर्टीन्थ का B as a correct answer. Next question, question number 15, इनमें से which type of software is typically available for trial after which user must purchase a licence और अनइंस्टॉल इट। यानी इनमें से कौन से सॉफ्टवेयर जो हैं वो ट्रायल के लिए अवेलेबल होते हैं, अगर हमें पसंद आते हैं तो हम उन्हें उनका उनको परचेज कर सकते हैं, उनका लाइसेंस को परचेज कर सकते हैं या फिर उसे अनइंस्टॉल कर सकते हैं। तो ऐसे सॉफ्टवेयर क्या कहते हैं, फ्रीवेयर कहते हैं, ओपन सोर्स कहते हैं, शेयरवेयर कहते हैं, फ्री सॉफ्टवेयर कहते हैं। तो देखो ऐसे सॉफ्टवेयर जो कि आ, कुछ समय तक स्टार्टिंग में हमें फ्रीली अवेलेबल होते हैं, फ्रीली अवेलेबल होते हैं और उसके बाद अगर हमें उन्हें खरीदना है तो उसके लिए हमें लाइसेंस की यूज़ करनी पड़ती है या फिर हम इसे अनइंस्टॉल कर सकते हैं। तो फ्रीवेयर नहीं होते, सोर्स कोड नहीं होते, इन्हें हम लोग शेयरवेयर कहते हैं। क्या कहते हैं? शेयर शेयरवेयर कहते हैं, या फिर इन्हें आप कुछ लेवल पर फ्रीमियम भी कह सकते हो। बट फ्रीमियम में क्या होता है कि वो फ्रीली अवेलेबल होते हैं, बट अगर आपके उसके एडवांस वर्जन लेने होते हैं तब हम उसे खरीदते हैं। तो फ्रीमियम और शेयरवेयर दोनों में थोड़ा सा डिफरेंस है। ओके, ठीक है, तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो 15 का सी है। Next question, question number 16, what characterise the proprietary software. इनमें से किस सॉफ्टवेयर को हम लोग प्रोप्राइटरी सॉफ्टवेयर का बेस्ट फीचर बताते हैं? ठीक है भाई, तो देखो प्रोप्राइटरी सॉफ्टवेयर ऐसे सॉफ्टवेयर होते हैं जिन्हें हम लोग केवल खरीद के ही यूज कर सकते हैं। तो हमें for example window, window ten, window 10 आपको पहले तो खरीदनी पड़ेगी। अब तो जो भी लैपटॉप लेते हैं उनमें फ्री हमारे लिए विंडो आती आती है, उसका लाइसेंस आता है। तो ऐसे सॉफ्टवेयर जो कि यूज़ करने के लिए जिन्हें पहले परचेस किया जाता है, लाइसेंस लिया जाता है, तो उसको हम लोग प्रॉपर्टी सॉफ्टवेयर कहते हैं। इसका सोर्स कोड फ्रीली अवेलेबल होता है जी नहीं जी। User can modify and redistribute नहीं जी, यूजर इन्हें ना तो मॉडिफाई कर सकता है ना रीडिस्ट्रीब्यूट कर सकता है। It it is typically bundled with operating system, यानी इसे आसानी से ऑपरेटिंग सिस्टम में बंडल, मतलब ऑपरेटिंग सिस्टम बंडल करके भेजा, बेचा जाता है, नहीं ये भी नहीं है। तो user must pay for a licence to use it, यानी इन्हें को यूज करने के लिए यूजर को पहले लाइसेंस लेना पड़ता है, मैंने बताया आपको। ओके, तो करेक्ट आंसर 16 का सी है, तो प्लीज मार्क 16 का C is a correct answer. Next question, question number 17, which type of software is available for free but does not allow users to modify its source code? बहुत अच्छा सवाल है कि ये सॉफ्टवेयर जो है वो फ्रीली अवेलेबल होते हैं बट इनके सोर्स कोड में हम लोग कोई भी चेंज नहीं कर सकते। तो ओपन सोर्स तो इसका आंसर होगा नहीं, ना प्रॉपर्टी सॉफ्टवेयर होगा। ठीक है, अब बात आती है कि शेयरवेयर और फ्रीवेयर। तो देखो शेयरवेयर में भी क्या होता है कि हमारे पास जो सॉफ्टवेयर होते हैं उनको हम लोग जो हैं यूज़ करते हैं पहले, और अगर हमें उन्हें फर्दर यूज़ करना है तो उसका हमें लाइसेंस लेना पड़ता है। तो इसका आंसर शेयरवेयर भी नहीं है। तो इस तरह के सॉफ्टवेयर को हम लोग फ्रीवेयर कहते हैं। क्या कहते हैं? फ्रीवेयर कहते हैं। तो फ्रीवेयर वो सॉफ्टवेयर होते हैं जिनको हम लोग जो हैं जब तक फ्री तक यूज कर सकते हैं, जब मन करता है, बट उसमें हम लोग उसे मॉडिफाई नहीं कर सकते उसके सोर्स कोड को। ओके, तो please mark D as a correct answer. तो स्टूडेंट्स, हम लोग अभी जो क्वेश्चंस आपके साथ डिस्कस कर रहे हैं, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम्स के लिए। आप भले ही TGT की तैयारी कर रहे हैं, PGT की तैयारी कर रहे हैं, NVS में, KVS में, DSSB में, EMRS में, या फिर अपने मध्य प्रदेश के ITI TO की प्रिपरेशन कर रहे हैं, आप अपने बिहार की, बिहार में जो BPSC का जो टीचर का एग्जाम होता है, BPSC टी के एग्जाम तैयारी कर रहे हैं, इवन ये क्वेश्चन आपको नेट और सेट में भी आपकी हेल्प करेंगे। तो आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, सभी एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो इसलिए आप जो है इस वीडियो को एंड तक देखिएगा और प्लीज़ अगर लाइक कर सके तो लाइक भी करिएगा, शेयर भी करिएगा। और इन कोर्सेज में हम लोगों ने बहुत अच्छे अच्छे आपके लिए कोर्स बनाए हुए हैं इन सारे तैयारियों के लिए, जिसके लिए आप हमारे WhatsApp नंबर पे हमें कांटेक्ट कर सकते हैं और इन कोर्सेज को आप हमारी वेबसाइट bsiacademy.in पर देख सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 18। अब यहां पर यह पूछा गया है what is distinguishing the feature of free software compare to the open source software, यानी ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर और फ्री सॉफ्टवेयर में क्या अंतर होता है। ठीक है भाई, अब देखो, free software can be used for any purpose, free software is always available at no cost, free software allow the modification to its source code, और free software is distributed under a specific licence. तो पहली बात तो यह है, फ्री सॉफ्टवेयर के सोर्स कोड को क्या हम लोग चेंज कर सकते हैं? अभी थोड़ी देर पहले मैंने बताया था, क्या कर सकते हैं? जी नहीं, नहीं कर सकते। तो ये तो इसका आंसर नहीं होगा। फ्री सॉफ्टवेयर को हम लोग जो डिस्ट्रीब्यूट नहीं कर सकते लाइसेंस के अंदर। फ्री सॉफ्टवेयर को किसी भी पर्पस के लिए यूज किया जा सकता है? जी नहीं, ऐसा नहीं है। फ्री सॉफ्टवेयर केवल एक स्पेसिफिक पर्पस के लिए यूज किए जाते हैं और फ्री सॉफ्टवेयर जो है वो नो कॉस्ट अवेलेबल होते हैं, यानी उनके लिए कोई पैसा देना नहीं पड़ता है। ओपन सोर्स के लिए भी पैसा नहीं देना पड़ता, बट फ्री सॉफ्टवेयर को अगर हम लोग जो है उसके सोर्स कोड में चेंज नहीं कर सकते। तो यही डिफरेंस है ओपन सोर्स में free free source code free software के अंदर। तो please mark B as a correct answer कि फ्री सॉफ्टवेयर जो है अवेलेबल होते हैं नो कॉस्ट पे।
Next question, question number 19, which category of software must be purchase after a trial period और रिमूव फ्रॉम द सिस्टम। यानी इनमें से कौन सा ऐसा सॉफ्टवेयर है जब हम उसके ट्रायल पीरियड को ओवर हो जाता है तो हमें उसे खरीदना पड़ता है। तो देखो अभी मैंने बताया था उसको आंसर, बट लैंग्वेज अलग है इसलिए अलग कैटेगरी में क्वेश्चन रखा गया। ओपन सोर्स नहीं है, प्रॉपर्टी सॉफ्टवेयर नहीं है, क्या ये फ्रीवेयर है या शेयरवेयर है? अभी मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको आंसर इसका बताया है। तो 19 का आंसर आप सभी स्टूडेंट्स के लिए होमवर्क है, आप मुझे कमेंट करके बताओगे यूट्यूब पर, जो भी स्टूडेंट्स कमेंट कर रहा है या वीडियो को देख रहा है तो आप मुझे बताओगे कि इनमें से कौन से सॉफ्टवेयर को हम लोग जब भी उसका ट्रायल पीरियड ओवर हो जाता है तो हमें खरीदना ही पड़ता है। ठीक है, चलिए next question, question number twenty, twenty question हमें ये कह रहा है कि which term best describe the software that is tailor made. Tailor made का मतलब ये होता है अपनी इच्छा के अनुसार किसी सॉफ्टवेयर को बनवाना यूजर के रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग। अब ये कौन बनवाता है? यूजर बनवाता है। किससे बनवाता है? कंपनी से बनवाता है या फिर इंडिविजुअल लेवल पे बनवा सकता है। ठीक है, तो ऐसे सॉफ्टवेयर जो है कस्टमर की अपनी खुद की रिक्वायरमेंट को फुलफिल करते हैं, तो इस तरह के सॉफ्टवेयर को हम लोग क्या कहते हैं? Open source software, customise software, shareware software या फिर फ्रीवेयर सॉफ्टवेयर। ऑप्शन आपके सामने है। तो इस तरह के सॉफ्टवेयर को हम लोग क्या कहते हैं? ओपन सोर्स नहीं है, शेयरवेयर नहीं है, फ्रीवेयर नहीं है, इस तरह के सॉफ्टवेयर को हम लोग कस्टमाइज सॉफ्टवेयर कहते हैं, जो कि कस्टमर की नीड पे बनते हैं। तो ऐसे सॉफ्टवेयर जो कि कस्टमर की नीड पे बनते हैं उन्हें हम लोग कस्टमाइज सॉफ्टवेयर कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन समझ में आ गया होगा भाई, इजी है, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए अगले सवाल की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 21। ठीक है, तो 21 क्वेश्चन क्या कह रहा है जरा देखते हैं। इस क्वेश्चन में एक आ गया है कि what is the primary purpose of payroll management system with an organisation. यानी देखो जब आप किसी भी संस्था में काम करते होंगे या कभी करोगे तो वहां पे एक पेरोल मैनेजमेंट सिस्टम होता है। पेरोल मैनेजमेंट सिस्टम का मेन पर्पस क्या होता है पहले तो हमें ये बताना है। ठीक है, तो देखो भाई हर ऑर्गेनाइजेशन पे एम्प्लॉय होते हैं। अब एम्प्लॉय होते हैं तो उनकी सैलरी भी मिलती है उनको, तो उनकी सैलरी या फिर जैसे आप बहुत तरह के अलाउंसेज होते हैं, जैसे हम लोग भत्ता कहते हैं, भत्ता कहते हैं, तो जो एम्प्लॉय की सैलरी या फिर आपके एचआर या फिर बहुत तरह के और भी जो कॉस्ट होती हैं एम्प्लॉय रिलेटेड, तो वहाँ पर पेरोल मैनेजमेंट सिस्टम अपलोड मतलब वहाँ पे इंस्टॉल किया जाता है। तो पेरोल मैनेजमेंट सिस्टम जो है एम्प्लॉय के वेजेस और उनकी सैलरी को ट्रैक करते हैं। अब मान लीजिए अभी जुलाई का महीना चल रहा है, अब कोई एम्प्लॉय ने सैलरी चाहिए उसे जुलाई की, अब उसका उसने एक लोन ले रखा था कंपनी से, अब वो लोन कंपनी ने से ले रखा था। अब मान लीजिए किसी भी गलती की वजह से लोन की जो ईएमआई एम्प्लॉय के सैलरी से कटती है, मान लो वो ज़्यादा कट जाती है, ठीक है, तो उसके लिए वो एम्प्लॉय अपनी कंपनी के अंदर ये कह सकता है कि भाई आपने मेरी जो ईएमआई थी वो ज़्यादा काट ली है। अब वो ज़्यादा काट ली है तो भाई उसका पूरा का पूरा जो रिकॉर्ड है एम्प्लॉय का, वहाँ की जो कंपनी के जो डिपार्टमेंट हैं वो उसे चेक करेंगे। कहाँ चेक करेंगे? अपने पेरोल मैनेजमेंट सिस्टम के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है वो सी है, तो please mark C is a correct answer. Next question, question number 22, यहाँ पे ये बोल रहा है कि which software is is used to maintain the record of money transaction, prepare the accounting information and manage the difference account, different account and account book. यानी इनमें से कौन सा ऐसा सिस्टम है, कौन सा ऐसा मैनेजमेंट सिस्टम है जो कि जब भी हम लोग कोई ट्रांजैक्शन करते हैं, मनी का ट्रांजैक्शन करते हैं, या फिर कोई अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन होती है, या फिर डिफरेंट टाइप के जो अकाउंट्स होते हैं किसी कंपनी के अंदर या किसी संस्था के अंदर, या कितने तरह के जो हमारे आ, हम लोगों ने अकाउंट बुक्स खोल रखी हैं, उन्हें मैनेज करने के लिए हम लोग किस तरह के मैनेजमेंट सिस्टम का यूज़ करते हैं, इन्वेंट्री का यूज़ करते हैं, रिजर्वेशन सिस्टम यूज़ करते हैं, फाइनेंशियल अकाउंटिंग सिस्टम यूज़ करते हैं, या फिर होटल मैनेजमेंट सिस्टम यूज़ करते हैं। तो इस तरह के कार्य के लिए हम लोग फाइनेंशियल यानी वित्तीय लेखा प्रणाली का जो सॉफ्टवेयर होता है उसे यूज़ किया जाता है। तो प्लीज मार्क 22 का C as a correct answer. Next question, question number 23, in hotel management system, in hotel management software, what feature allow the customer to view the room availability, room type, make advance booking। अब देखो क्या मतलब है, मान लीजिए आप कहीं पर घूमने का प्लान बना रहे हैं, शिमला, मसूरी, दार्जिलिंग। अब वहां पर आपको पता है जहां पर भी हमारे टूरिस्ट प्लेस होते हैं तो वहां पे जो है रुकने की व्यवस्था होती है, होटल्स होते हैं। तो होटल्स मैनेजमेंट के अपने खुद के सॉफ्टवेयर भी होते हैं। तो कैसे कोई कस्टमर, मान लो दिल्ली से आप दार्जिलिंग जा रहे हो, तो दिल्ली से बैठे बैठे दार्जिलिंग के उनके होटल के सिस्टम के अंदर ये चेक कर सकता है कि कौन से रूम अवेलेबल हैं, कौन से रूम का कितना टैरिफ है, टैरिफ मतलब कितना मनी है, कौन से रूम के अंदर कैसे बुकिंग होगी, कितना उसका चेक इन चेक इन टाइम है, चेक आउट चेकआउट टाइम है। तो इस तरह की पूरी की पूरी फैसिलिटी को यूज़ करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा? तो ऐसे क्या बिलिंग अकाउंट मैनेजमेंट काम करता है कि जी नहीं, ये भी नहीं करता। फूड बेवरेज मैनेजमेंट संभालता है? नहीं जी। हाउस कीपिंग मैनेजमेंट नहीं जी। इस तरह की फैसिलिटी जो है ऑनलाइन बुकिंग कैपेबिलिटी यानी ऑनलाइन बुकिंग की जाती है उसके लिए। तो कोई भी आदमी, कोई भी कस्टमर दिल्ली, चेन्नई या कहीं पर भी बैठा है, वहाँ से बैठे बैठे अपने किसी भी होटल्स के अंदर जहाँ पे उसे जाना है वहाँ से ऑनलाइन बुकिंग करके, ऑनलाइन बुकिंग फैसिलिटी यूज़ करके उनके सारे होटल्स के जो सिस्टम है उनको परख सकता है, चेक कर सकता है। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है 23 का वो डी है। Please mark D as a correct answer. Next question, question number 24, what does an inventory management system primarily help organisation to track and manage? यानी जो इन्वेंट्री मैनेजमेंट सिस्टम होते हैं, इन्वेंट्री मैनेजमेंट का मतलब ये होता है कि जितने भी हमारा स्टॉक होता है जो हमें बेचना है फ्यूचर के अंदर किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, तो वो इन्वेंट्री मैनेजमेंट सिस्टम में उनकी क्या कहते हैं, उनकी पूरी एंट्री होती है। तो मेनली इन्वेंट्री मैनेजमेंट सिस्टम करता क्या है? क्या ये फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन संभालता है? नहीं जी। फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन के लिए हमारे अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर होते हैं। एम्प्लॉय का रिकॉर्ड संभालता है? नहीं, एम्प्लॉय का रिकॉर्ड नहीं संभालता। क्या ये जितने भी हमारे फिजिकल रिसोर्स हैं उनके स्टॉक को वेरीफाई करता है? जी हाँ, यही करता है कि जितने भी भौतिक संसाधन हैं उनके स्टॉक को वेरीफाई करने के लिए, क्रॉस चेक करने के लिए, या फिर कितना यूज हुआ है ये चेक करने के लिए हमें इन्वेंट्री मैनेजमेंट सिस्टम का यूज करना पड़ता है। तो please mark C as a correct answer. याद रहेगा, याद रहेगा ना भाई। चलिए अगला सवाल, सवाल number 25, what distinguish customise software from other type of software? यानी जो कस्टमाइज सॉफ्टवेयर होते हैं वो कैसे अलग, यानी System Software Application Software से अलग होते हैं। ठीक है, it is freely available for download, जी नहीं, ये फ्रीली अवेलेबल नहीं होते। It can not be use for payroll management, ऐसा तो कुछ भी नहीं है भाई। It can it is only use for hotel administration, जी नहीं, ये भी नहीं है। करेक्ट आंसर इसका बी है, it is designed for specific customer need, यानी जो भी कस्टमर की नीड है उसके अनुसार कस्टमाइज सॉफ्टवेयर को बनाया जाता है। अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपके साथ इस क्वेश्चन के बारे में डिस्कस किया था। तो प्लीज मार्क 25 का B as a correct answer. Next question, question number 26। 26 क्या कह रहा है भाई, जरा उसको भी पढ़ लेते हैं। 26 ये कह रहा है कि which type is used in organisation to manage purchase, maintain the stock record and generate a report on sales and profit. ठीक है, यानी हम ऑर्गेनाइजेशन में काम करते हैं, हम लोग चीज़ों को खरीदते हैं, बेचते हैं, अपने स्टॉक को वेरीफाई करते हैं, स्टॉक रिकॉर्ड्स मेंटेन करते हैं, रिपोर्ट जनरेट करते हैं, प्रॉफिट होता है, सेल्स हमें ट्रैक करनी है, तो ऐसा काम हम लोग किस तरह के सॉफ्टवेयर में कर सकते हैं? Inventory management system, payroll system, financial accounting system या होटल मैनेजमेंट सिस्टम। तो देखो पेरोल में नहीं होता है, इन्वेंट्री में हो सकता है, बट यहाँ पर सेल्स एंड प्रॉफिट का काम जो है वो इन्वेंट्री में नहीं होता, ठीक है। होटल मैनेजमेंट सिस्टम एक ब्रॉड टाइप हो गया, तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर इसका फाइनेंशियल अकाउंटिंग सिस्टम है, ठीक है। तो please mark C as a correct answer, ठीक है, करेक्ट है। तो स्टूडेंट्स यहाँ पर हम लोग जो हैं आपके लिए Types of Software जो डिस्कस कर रहे हैं, इसको हमने डिटेल में डिस्कस किया है अपने कोर्सेज के अंदर, और ये जो कोर्स है हमारी वेबसाइट पर अवेलेबल है, वेबसाइट है D B S I academy dot in. और ये कोर्स हमारे जितने भी हम लोग तैयारी करा रहे हैं, जैसे NVS की, KVS की, DSSB की, EMRS की, भले आप TGT की प्रिपरेशन करें, PGT की प्रिपरेशन करें, या ITI TO की प्रिपरेशन करें, बिहार की जो BPSC ट्री की प्रिपरेशन करें, सबके लिए हमने कोर्सेज बना रखे हैं, जिसके लिए आप हमारे WhatsApp नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। WhatsApp नंबर जो है आपके स्क्रीन पे अवेलेबल है। Okay, now next question, question number 27, which type of software enhances the computer reliability and process speed by performing the task like antivirus scanning, disk, disk defragmentation and data compression? यानी कौन से ऐसे सॉफ्टवेयर होते हैं जो हमारे अलग तरह के जो टास्क होते हैं, जैसे अपनी स्पीड को बढ़ाना, परफॉर्म अपने सिस्टम की स्पीड को बढ़ाना, जैसे एंटीवायरस स्कैनिंग है, या डिस्क को डिफ्रेगमेंटेशन करना, डेटा को कंप्रेस करना, यानी किसी भी एक कार्य को करने के लिए हम लोग उनको यूज़ करते हैं। तो ऐसे कौन से सॉफ्टवेयर होते हैं? देखो भाई, System Software तो हम लोग इन्हें कहेंगे नहीं, क्योंकि हम लोग जो है कोई एक पर्टिकुलर टास्क करने की बात कर रहे हैं। तो टास्क के लिए हम लोग जो है अपने जो सॉफ्टवेयर का यूज़ करते हैं वो Application Software हो सकते हैं, बट Application Software में हमारे एंटीवायरस जो है वो नहीं आते, तो इनको हम लोग जो है Utility Software के अंदर रखते हैं। किस में रखते हैं? Utility Software में रखते हैं। तो प्लीज मार्क 27 का B as a correct answer, ठीक है। अब स्टूडेंट बोलेंगे भाई सर आपने Application Software क्यों नहीं रखा? Application Software भी हो सकता था, but utility software main important है, क्योंकि इसमें आप डेटा को कंप्रेस भी कर सकते हैं, डेटा को डी डिस्क को डिफ्रेगमेंटेशन भी कर सकते हैं, एंटीवायरस भी है, प्रोसेसिंग स्पीड को बढ़ाने के लिए हम लोग जो बहुत तरह के सिस्टम इन्हांसर यूज़ करते हैं अपने सिस्टम के लिए, इसलिए जो करेक्ट आंसर है 27 का वो बी है। Next question, question number 28, what is the primary purpose of utility software in computer system? अभी मैं बता रहा था Utility Software के बारे में, तो Utility Software का मेन कार्य क्या होता है? Running the application program, enhancing the gaming performance, maintaining the system stability and efficiency, managing the network connection. तो देखो भाई, अब यहाँ पर जो क्वेश्चन जो हमने दिए हैं, तो देखो यहाँ पर अगर देखा जाए कि एप्लीकेशन प्रोग्राम को तो रन करते हैं, पर ये काम तो Application Software भी कर सकते हैं, तो ये तो इसका आंसर होगा नहीं। गेमिंग परफॉर्मेंस को इन्हांस करने के लिए नहीं होता, बल्कि हमारी जो सिस्टम है उनको स्टेबल और उनकी एफिशिएंट करने के लिए हम लोग जो है Utility Software का यूज़ करते हैं। तो कार्य हमारा जो करेक्ट आंसर वो सी है। अपने कंप्यूटर सिस्टम की स्पीड को बढ़ाने के लिए, उसकी एफिशिएंट करने के लिए, उसको स्टेबल बनाने के लिए हम लोग जो है Utility Software का यूज़ करते हैं। तो please mark C as a correct answer. 28 का जो करेक्ट आंसर है वो सी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 29। तो 29 क्या कह रहा है? Which utility software tool rearrange the fragment data on a disk to improve the data access time and overall system performance. अब देखो यहाँ पे ये बोल रहा है कि इनमें से कौन सा ऐसा टूल है जो हमारा डेटा है उसको प्रॉपरली रीअरेंज कर देता है, यानी हम अपने डिस्क जो डिस्क होती है उसको रीअरेंज करके यानी डेटा को उसमें डिस्क पर रीअरेंज करके उसके डिफरेंट वर्जन बना सकते हैं, और इससे हम लोग अपने डेटा को इम्प्रूव करके, यानी डेटा के अंदर उसका जो एक्सेस टाइम है उसको इम्प्रूव कर सकते हैं और उसको ओवरऑल उसकी सिस्टम की परफॉर्मेंस को बढ़ा सकते हैं। देखो इसके लिए बैकअप टूल नहीं होगा, इसके लिए एंटीवायरस सॉफ्टवेयर नहीं होगा, इसके लिए कंप्रेशन टूल नहीं होगा, बल्कि इसके लिए डिस्क डिफ्रेगमेंटेड होता है, इसको हम लोग कहते हैं। तो 29 का जो करेक्ट आंसर है वो सी है। Please mark C is a correct answer. Next question, question number 30, what is the primary function of operating system in a computer system? तो ऑपरेटिंग सिस्टम का कंप्यूटर सिस्टम में क्या बड़ा रोल होता है? To manage the hardware and software, to create the application software, to develop the programming language, to design the utility software. तो इसमें से डी नहीं होगा, सी नहीं होगा और बी भी नहीं होगा। करेक्ट आंसर है ए। जितने भी हमारे हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर होते हैं उनको मैनेज करने के लिए हम लोग जो है ऑपरेटिंग सिस्टम यूज़ करते हैं। ठीक है, ऑपरेटिंग सिस्टम के ऊपर फंक्शंस, उसकी फंक्शनलिटी के ऊपर एक पूरा का पूरा डिटेल वीडियो आपको अगर चाहिए तो कमेंट करिएगा, डेफिनेटली उसके ऊपर डिटेल वीडियो जो है मैं जरूर लेके आऊँगा। Next question, question number 31। 31 question क्या करा है, जरा इसको भी जरा देख लेते हैं। Which operating system type allow multiple user to use powerful computer simultaneously? कौन करता है भैया ऐसा? कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम यूज करता है जिसके अंदर हम लोग मल्टीपल यूजर्स को और साथ में उस ऑपरेटिंग सिस्टम को अपने जो पावरफुल कंप्यूटर होते हैं, यानी बहुत बड़े बड़े कंप्यूटर होते हैं, उनमें यूज़ करते हैं इस ऑपरेटिंग ऑपरेटिंग सिस्टम को? डॉस्क, विंडो, लाइनक्स या फिर यूनिक्स। तो बताइए करेक्ट आंसर इसका क्या होगा। तो देखो बहुत सारे स्टूडेंट यहाँ पे सोच रहे होंगे विंडो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा भाई, ठीक है। तो देखो विंडो तो हो सकता था, बट यहाँ पर जो है मेन पूछा गया है कि पावरफुल कंप्यूटर में यूज़ किया जाता है, इसे हम लोग लाइनक्स को यूज़ करते हैं। कैसे लाइनक्स? क्योंकि इन पावरफुल कंप्यूटर में यूज़ करने के लिए हमें एक Command based, command based operating system की जरूरत पड़ती है, और कमांड बेस्ड ऑपरेटिंग सिस्टम जो है लाइनक्स जो है ना वो बड़ा अच्छा है, तो इसलिए करेक्ट आंसर 31 का वो सी है, Linux. Please mark C as a correct answer. Next question 32, 32 क्या है इसका, जरा इसका भी आंसर देते हैं। तो what role operating system play when computer is power on, यानी ऑपरेटिंग सिस्टम का क्या रोल होता है जैसे ही हम कंप्यूटर सिस्टम को ऑन करते हैं तो ऑपरेटिंग सिस्टम क्या करता है, बस ये बताना है। तो it load the user application, it initialize the hardware, it monitors the network connection, it manage the disk compression. तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो इसमें जो ऑपरेटिंग सिस्टम का जो सबसे बड़ा मेन रोल ये होता है कि जैसे ही हम लोग उसे ऑन करते हैं अपने कंप्यूटर सिस्टम में, कंप्यूटर सिस्टम में तो जितनी भी फाइल्स होती हैं वो फाइल्स जो है ना वो हमें मिल जानी चाहिए। तो जितनी भी यूजर्स की जो एप्लीकेशंस हैं वो अपलोड हो जानी चाहिए। तो करेक्ट आंसर इसमें 32 का ए है, it load the user application. So please 32 का ए जो है वो करेक्ट आंसर है, ठीक है। Next question, question number 33, which component of computer system does the operating system primarily act as an interface for? तो जो हमारा यानी इनमें से कौन सा ऐसा कंप्यूटर का पार्ट है जो ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ मिलकर इंटरफेस का काम करता है। तो देखो जो हम जैसे एक यूजर है और एक ऑपरेटिंग सिस्टम है, अब इन दोनों के बीच में जो इंटरफेस का काम करेगा वो काम करेगा सीपीयू, ठीक है। क्या करेगा? सीपीयू। तो सीपीयू जो है उसका करेक्ट आंसर है, CPU is the correct answer. Please mark CPU is the correct answer. Next question, question number 34, what function does the operating system perform in managing the resource like memory and peripheral? यानी ऑपरेटिंग सिस्टम जो है हमारे जितने भी रिसोर्सेज हैं जैसे मेमोरी है, पेरिफेरल है, इनको मैनेज करने के लिए क्या करता है, क्या करता है? Allocating the resource based on user preference, okay, providing the security against virus, enhancing the gaming performance, control the hardware software resource. तो देखो बी तो इसका करेक्ट आंसर होगा नहीं, गेमिंग परफॉर्मेंस का होगा नहीं। अब रिसोर्स को एलोकेट करना यूजर के प्रेफरेंस पे ये हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है, बट इसके अलावा क्या इसका आंसर डी भी हो सकता है, यानी अपने जो हार्डवेयर में, यानी जो सॉफ्टवेयर हार्डवेयर हैं उनको मैनेज करने के लिए, उन्हें कंट्रोल करने के लिए हमें ऑपरेटिंग सिस्टम की जरूरत पड़ती है। जी हाँ, बिल्कुल सही का बोला मैंने, डी जो है इसका करेक्ट आंसर है। ए जो है वो एक फंक्शन है ऑपरेटिंग सिस्टम का, पर मेनली जो मेमोरी और पेरिफेरल हैं ये हमारे हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर होते हैं और इनको कंट्रोल करने के लिए जो मेन टास्क होता है वो हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम का होता है। So please mark D as a correct answer, D जो है वो करेक्ट आंसर है। Next question, question number 35, इनमें से कौन सा ऐसा टाइप है, यानी dash is a combination of text, graphic, audio, video, animation. बहुत अच्छा है, नहीं ऐसे किसमें हम लोग जो हैं टेक्स्ट भी यूज़ कर सकते हैं, ग्राफिक भी यूज़ करते हैं, ऑडियो भी, वीडियो भी, एनिमेशन भी, उसे क्या कहते हैं? मल्टीमीडिया कहते हैं, इंटरटेनमेंट कहते हैं, ग्राफिक्स कहते हैं, डिस्प्ले कहते हैं। तो ऐसे को हम लोग क्या कहते हैं? मल्टीमीडिया कहते हैं। क्या कहते हैं? मल्टीमीडिया कहते हैं। 35 का जो है फर्स्ट जो है वो करेक्ट आंसर है। ठीक, next question, question number 36, word processing, spreadsheet and photo editing are example of. Word processing, spreadsheet और जो फोटो एडिटिंग सॉफ्टवेयर है वो किसके एग्जाम्पल हैं? फर्मवेयर के, Application Software के, कंप्रेशन सॉफ्टवेयर के या फिर System Software के। तो देखो वर्ड प्रोसेसिंग, स्प्रेडशीट और जो फोटो एडिटिंग है ये सारे के सारे Application Software के एग्जाम्पल हैं। किसके हैं? एप्लीकेशन। बहुत ईजी है भाई, अगर आपने हमारे लेक्चर्स देखे होंगे, हमारे जो लेक्चर्स हम लोगों ने कोर्स में डाल रखे हैं, अगर किसी स्टूडेंट ने वो सब्सक्राइब कर रखे होंगे, ले रखे हैं, तो उनको पता है कि ये सारे के सारे लेक्चर्स जो हैं हम अपने कोर्स में कंप्लीट कर चुके हैं। ठीक है, तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर 36 का 2 है। Next question, question number 37, dash step dash consist of step by step instruction that tells the computer how to complete a task. ठीक है, यानी इनमें से कौन सी एक ऐसी चीज है जहां पर क्रम वाइज क्रम जो इंस्ट्रक्शन दिए जाते हैं कंप्यूटर को किसी कार्य को करने के लिए, प्रोग्राम, हार्डवेयर, डेटा या ऑब्जेक्ट। प्रोग्राम होता है, सीधा आंसर लगा दो प्रोग्राम। तो देखो जब भी हमें कोई टास्क कंप्लीट कराना है अपने सिस्टम से तो उसके लिए पूरा का पूरा एक प्रोग्राम लिखा जाता है, सोर्स कोड लिखा जाता है। वो सोर्स कोड जो है आपका किसी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में हो सकता है। तो ऐसे प्रोग्राम को बनाने के लिए प्रोग्राम को हम लोग जो है क्या कहते हैं, प्रोग्रामिंग कहते हैं। हाई लेवल लैंग्वेज या फिर मशीन लैंग्वेज का यूज करते हैं। ठीक है, तो करेक्ट आंसर यहाँ पे 37 का फर्स्ट है। Next question, question number 38, which of the following can be described as an end user software. यहाँ पर हम लोग जो है इसे एंड यूजर सॉफ्टवेयर का नाम देते हैं, डॉस को, System Software को, Application Software को या फिर बायोस यानी बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम। तो देखो भाई हमारे जो, जो एंड यूजर सॉफ्टवेयर होते हैं, एंड यूजर सॉफ्टवेयर होते हैं उनको हम लोग जो है Application Software के नाम से जानते हैं। कैसे जानते हैं? Application Software के नाम से जानते हैं। तो please mark 3 as a correct answer, application software is a correct answer. Next question, question number 39, इनमें से dash consist of the step by step instruction that tells computer how to do any work, यानी किसी भी कार्य को करने के लिए हमें इनमें से एक ऐसी प्रक्रिया होती है जिसमें हम अपने प्रोग्राम को उसमें डेवलप करते हैं, तो उसे एक्चुअली में हम लोग क्या कहते हैं, एल्गोरिथम कहते हैं। क्या कहते हैं? एल्गोरिथम। तो एल्गोरिथम एक वो एक किसी भी एल्गोरिथम का मतलब जैसे मान लो चाय बनाने की विधि, किसी को चाय बनानी आती है तो उन्हें पता है कि चाय बनाने की एक प्रॉपर विधि होती है, यानी एक एल्गोरिथम होता है, उसके अकॉर्डिंग उसे हम लोग करते हैं। तो किसी भी कार्य करने की उसे विधि को हम लोग एल्गोरिथम कहते हैं, और एल्गोरिथम को ही हम लोग अपने प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में कन्वर्ट करके, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में लिखकर उसे प्रोग्राम में कन्वर्ट करते हैं। ठीक है, तो 39 का फर्स्ट as a correct answer. Next question, question number 40, dash is a software application that helps group of people on a network to work together and share the information. यानी इनमें से कौन सा ऐसा Application Software है जिसकी मदद से हम लोग अपने नेटवर्क पे कनेक्ट होते हैं, ठीक है, कनेक्ट होते हैं, एक ग्रुप बनाते हैं और किसी काम को पूरा करते हैं या फिर इंफॉर्मेशन शेयर करते हैं, उसे हम फर्मवेयर कहते हैं, ग्रुपवेयर कहते हैं, लाइववेयर कहते हैं या मिडलवेयर कहते हैं। तो इसमें करेक्ट आंसर जो है भाई हमारा ग्रुपवेयर है। तो प्लीज मार्क 40 का second as a correct answer. Second का जो 40 का जो करेक्ट आंसर सेकंड है। तो यहाँ पे स्टूडेंट्स आपके सारे क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं। ओके, तो आई होप आपको ये सारे क्वेश्चंस अच्छे लगे होंगे, पसंद आए होंगे। तो देखो ये सारे क्वेश्चन जो मैंने आपके साथ डिस्कस किए हैं वो कहीं ना कहीं किसी एग्जाम में आए हुए हैं, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन हैं। तो इन सभी क्वेश्चन को आप अपने एग्जाम से पहले ज़रूर करके जाइएगा, आपकी बहुत हेल्प होगी इन क्वेश्चंस को प्रिपेयर करने पर। ओके, तो 2 से 3 सवाल जो हैं इस टॉपिक से हमें हमेशा एग्जाम के अंदर देखने को मिलते हैं। तो सारे के सारे टॉपिक को मैंने यहाँ पे कवर कराया है। और अगर आपको अभी भी कोई डाउट है तो आप हमें Telegram Channel पे कमेंट कर दो, हमारे WhatsApp पे कमेंट कर दो, या फिर हमारे जो यूट्यूब कमेंट है वो कहीं पे भी कमेंट कर दीजिए, आपके जवाब हम आपको ज़रूर भेज देंगे। इसके अलावा इस वीडियो में जितने भी मैंने क्वेश्चंस आपके साथ डिस्कस किए थे उन सभी क्वेश्चन का पीडीएफ हम लोग Telegram Channel पे डाल देंगे आपके लिए। तो Telegram Channel को भी जाके भाई शेयर कर लेना, उसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। और ये जो क्लास थी, ये इसके अलावा बहुत सारी क्लासेस जो आने वाली हैं आपके लिए, उसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा। तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना और प्लीज़ भाई लाइक करिएगा वीडियो को, शेयर करिएगा, क्योंकि इन वीडियोस के अंदर क्वेश्चंस को क्रिएट करने में हमारी टीम की बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है। तो उनको थोड़ा सा मोटिवेशन देने के लिए आप लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। इसके अलावा हमारे कोर्सेज़ के अंदर इनरोल के लिए हमारे बहुत सारे एग्जाम से रिलेटेड, Computer Science से रिलेटेड जो कोर्सेज हैं हमारी वेबसाइट पर अवेलेबल हैं, उन कोर्सेज में आप इनरोल कर सकते हैं। इनरोलमेंट के लिए आप हमारे WhatsApp नंबर पे हमें कांटेक्ट कर सकते हैं या फिर डायरेक्ट जो है हमारी वेबसाइट से जाके उनको देखकर उनके इनरोल कर सकते हैं। तो चलिए ये आज के इन क्वेश्चंस हैं, क्वेश्चन थे। अब अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप मुझसे यहाँ पर पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं आपसे एक इम्पॉर्टेंट नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.